दोस्तों, बॉलीवुड की मां के तौर पर मशहूर होने वाली Reema Lagoo ने दो साल पहले दुनिया को अलविदा कह दिया था। इस खबर से दोस्तों पूरे बॉलीवुड में मातम छा गया था। Reema Lagoo को दिल का दौरा पड़ने पर मुंबई के कोकिलाबेन अस्पताल में भर्ती करवाया गया और वहीं पर उन्होंने अंतिम सांस ली थी। दोस्तों, Reema Lagoo ने अपने करियर की शुरुआत मराठी सिनेमा से की थी। कई सालों तक उन्होंने मराठी थिएटर में काम किया, जिसके बाद में उनकी एंट्री बॉलीवुड और मराठी फिल्मों में हुई। दोस्तों, Reema Lagoo ने हम साथ साथ है, कुछ कुछ होता है, मैंने प्यार किया, कल हो ना हो जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में यादगार भूमिका निभाई। फिल्मों के अलावा Reema Lagoo रियल लाइफ में भी एक मॉडर्न मां की तरह रही। दोस्तों, फिल्मों में काम करने के दौरान उनकी मुलाकात पॉपुलर मराठी एक्टर विवेक लागू से हुई। कुछ सालों बाद Reema Lagoo और विवेक लागू शादी के बंधन में बंध गए। दोनों की एक बेटी भी है जिसका नाम मृण्मयी लागू है। दोस्तों, मृण्मयी एक स्टेज और फिल्म एक्ट्रेस है। साथ ही दोस्तों वो एक थिएटर डायरेक्टर भी है। शादी के कुछ वक्त बाद तक तो सब कुछ अच्छा चला, लेकिन दोस्तों फिर Reema Lagoo और उनके पति के बीच में मनमुटाव शुरू हो गया। नतीजा ये हुआ कि शादी के कुछ साल बाद ही Reema Lagoo अपने पति विवेक लागू से अलग हो गई। पति से अलग होने के बाद में Reema Lagoo ने फिर कभी भी शादी नहीं की और एक सिंगल मदर के तौर पर अपनी बेटी को पाला। दोस्तों, खुद को और अपनी बेटी को संवारने के लिए Reema Lagoo ने जी तोड़कर मेहनत की थी। उन्होंने उसे वो सब कुछ दिया जो एक बाप दे सकता था। एक सिंगल मदर होने के बावजूद Reema Lagoo ने बेटी को अपने पैरों पर खड़ा किया। Reema Lagoo एक साफ छवि की अभिनेत्री रही। दोस्तों, उनका किसी भी तरह के विवाद में ना तो कभी नाम आया और ना ही किसी को स्टार के साथ में उनका नाम जोड़ा गया। अपने चार दशक के करियर में Reema Lagoo ने अपनी छवि को कभी भी दागदार नहीं होने दिया।